हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं Panderm plus Cream के बारे में। जी हाँ, Panderm plus Cream बहुत ही अच्छी मानी जाती है, खासकर चेहरे पे झाइयां, चेहरे पे दाग, काले धब्बे, चेहरे पे जो स्किन इन्फेक्शन हो गया, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो चाहे फंगल इन्फेक्शन हो, इन सारी चीजों को ट्रीट करने के लिए डॉक्टर इस क्रीम को बहुत ज्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं और इसका असर भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे Panderm plus Cream में कंटेंट क्या होता है, क्या इसका यूजेस है, क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है, क्या साइड इफेक्ट, क्या प्रिकॉशन और इस क्रीम को कैसे इस्तेमाल करने, यानी कि इस क्रीम से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा जानकारी प्राप्त हो सके। चलिए स्टार्ट कर देते हैं डियर Panderm plus Cream के बारे में। जो मेन कंटेंट होता है, जी हाँ, इसमें जो कंटेंट होगा वो चार कंटेंट होगा। पहला है टर्बिनाफाइन जो कि वन परसेंट वेट बाई वेट के अमाउंट में होगा। अगला है क्लोबेटासोल, जी हाँ क्लोबेटासोल जो कि point zero five percent weight by weight के अमाउंट में होगा। अगला है ओफ्लॉक्सासिन जो कि point seven five percent weight by weight के अमाउंट में होगा। और लास्ट है ऑर्निडाजोल, ये भी हमारा two percent weight by weight के द्वारा इसमें मिलाया जाता है। इसकी प्राइस की बात कर ली जाए तो एक सौ बारह रुपए ट्यूब की प्राइस होती है। कंपनी जो भी इसे बनाती है उसे मैक्लियोड फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड बोला जाता है। स्टोर इसको तीस डिग्री के बिलो करते हैं। बात करेंगे डियर इसके यूजेस की, तो मेनली आपके ये इन स्किन इन्फेक्शन, जी हाँ, स्किन पे bacterial infection, fungal infection, skin पे रेडनेस हो गया, स्वेलिंग हो गई, यानी कि खुजली हो गया, एक्जिमा को ट्रीट करता है, डर्मेटाइटिस यानी कि आपके त्वचा पे, स्किन पे जो भी फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन उसको ट्रीट करेगा। स्किन पे अगर कोई इन्फ्लामेशन है उसको ट्रीट करेगा। फंगल इन्फेक्शन की बात कर ली जाए, मतलब हर प्रकार के जो स्किन इन्फेक्शन होते हैं उसमें Panderm plus Cream mainly use की जाती है। बात करेंगे डियर कैसे इसके यूज करना है, तो मेनली ये Panderm plus Cream आपके एक्सटर्नल बॉडी पे यूज के लिए होती है और जो अफेक्टेड एरिया होता है उसको क्लीन और ड्राई करने के बाद उस पे एक थिन लेयर यानी कि उस क्रीम को वहां पे लगाया जाता है। लगाने के बाद अपने हैंड को प्रॉपरली आप वॉश करना होता है। और जो इसके डोज की बात की जाए तो जो आपका डॉक्टर आपके स्किन कंडीशन, स्किन सिचुएशन के हिसाब से आपको प्रिस्क्राइब करेगा उसी डोज में आप इसको अप्लाई करेंगे। बात करेंगे डियर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। जी हाँ, इसमें टोटल चार कंटेंट थे। चार अलग अलग कंटेंट करते क्या है जिससे आपको इन सारी चीजों से आराम मिलता है, समझेंगे। जो टर्बिनाफाइन होता है एक तरह से एंटी फंगल एजेंट होता है जो कि फंगाई के ग्रोथ को क्या करता है, स्टॉप कर देता है, उनके प्रोटेक्टिव कवरिंग के फॉर्मेशन को रोक देता है, यानी कि यहाँ पे हमारा एंटी फंगल एजेंट अपना काम दिखा देगा। क्लोबेटासोल, क्लोबेटासोल एक तरह से स्टेरॉइड मेडिसिन है। ये करेगा क्या, ये प्रोस्टाग्लैंडिन के प्रोडक्शन को ब्लॉक कर देगा। जी हाँ, वही प्रोस्टाग्लैंडिन जो कि स्किन को रेड होने से, स्किन को स्वॉलो होने में, स्किन को इची होने में मददगार होता है। यानी कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज होता था, यानी कि उसके द्वारा जो स्किन रेड होती थी, स्किन सॉलो होती थी, स्किन इची होती थी, उसी के प्रोडक्शन को ये क्या किया, क्लोबेटासोल ब्लॉक कर दिया, यानी कि वो समस्या भी दूर हो गई। बात करेंगे ओफ्लोक्सासिन की, तो एक तरह से एक एंटीबायोटिक एजेंट होता है जो कि बैक्टीरिया को किल करता है, उनको रिप्रोड्यूस होने से बचाता है और रिपेयर होने से रोकता है, जिससे हमारा कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन ट्रीट हो जाता है। और नीडाजोल की बात की जाए तो ये भी एक तरह से एंटीबायोटिक एंटीफंगल एजेंट होता है जो कि बैक्टीरिया के डीएनए को डैमेज करेगा। जी हाँ, बैक्टीरिया के डीएनए को डैमेज करेगा, जिसके कारण बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं हो पाएगा, फंगाई ग्रोथ नहीं हो पाएगा, यानी कि आपका स्किन इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा। क्लियर है डियर? बात करेंगे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट की, तो इसको लगाने के बाद स्किन पे रेडनेस वगैरह आ सकती है, बर्निंग सेंसेशन देखने को मिल सकता है, इरिटेशन जलन वगैरह हो सकती है, इचिंग हो सकता है, स्किन पीलिंग वगैरह हो सकती है, लेयर निकल सकती है या थिनिंग ऑफ स्किन का पतला होना हो सकता है। ये सारे क्या थे, हमारे साइड इफेक्ट थे। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका Panderm plus Cream की जानकारी। जी हाँ, Panderm plus Cream बहुत ही अच्छी मानी जाती है स्किन के बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन, दाग और काले धब्बे और झाइयां को दूर करने के लिए। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगली मेडिसिन किसके बारे में बताएं उसको भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जाके प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.